राजन, मैं प्रमान देने के लिए तयार हूँ, पर उससे पहले मैं कुछ चाहती हूँ. क्या चाहिए? थोड़ा दूद? राजन, इस पात्र में आपको क्या दिखाई दे रहा है? दूद? क्या दूद के अलावा कुछ और दिखाई दे रहा है? नहीं. पर मुझे तो मखन भी दिखाई दे रहा है? क्या आपको मखन दिखाई दे रहा है? नहीं. पर राजन, क्या इसमें मखन नहीं है? है. जैसे दूद के कणकण में मक्खन है, मक्खन के कणकण में घी है, वैसे ही ईश्वर स्रिष्टी के कणकण में भिन भिन रूपों में है, जो है पर दिखाई नहीं देता जैसे दूद से मक्खन पाने के लिए उसे मथना ज़रूरी है, उसी तरव वेदान के शवन, वेदान का मनन और उसके नहीतार पर निरंतर ध्यान के द्वारा ही ईश्वर का अनुभव किया जा सकता है राजन, क्या आपके पहले प्रशन का उत्तर आपको मिल गया? मैं मान लेता हूँ, पर वो किसे देख रहा है? किस और देख रहा है? क्या मुझे एक जलती उई मुम्बत्ति मिल सकती है? राजन, ये रहा आपके दूसरे प्रशन का उत्तर. प्रकाश की ये लोग कहा देख रही है? किसे देख रही है? ये सभी को देख रही है. सभी और देख रही है? राजन, जिस तरह इस मुम्बत्ति का प्रकाश चारो और फैला हुआ है, उसी तरह ईश्वर की चेतना चारो और फैली हुई है. और उसी चेतना के कारण हम चलते हैं, बोलते हैं और सुनते हैं. जैसे ये प्रकाश सभी और देख रहा है, वैसे ही ईश्वर सभी और देख रहा है. अब आपका तीसरा प्रशन, वो इस समय क्या कर रहा है? राजन, इस समय मैं आपके प्रशनों का उत्तर दे रही हूँ. इसलिए मैं तुम्हारी गुरु हूँ और तुम मेरे शिश्य. पर मैं खड़ी हूँ और तुम बैठे हूँ. यदि अपने प्रशन का उत्तर चाते हो, तो तुम्हें मुझे अपना आसन देना होगा. राजन, ये रहा तुम्हारे तीसरे प्रशन का उत्तर. कुछ देर पहले आप सारे मंदिरों से मूर्तिया हटवाने का विचार कर रहे थे. इस समय आप इश्वर के बारे में फिर से विचार करने लगे हैं. आप मेरे स्थान पर खड़े हैं, और मैं आप किसी हासन पर बैठी हूँ. इधर एक राजा को सामान्य नागरिक का स्थान और एक सामान्य नागरिक को राज से हासन दे सकता है. ये आप देख रहे हैं, आप मेरे स्थान पर और मैं आप किस स्थान पर बैठी हूँ. इश्वर इस समय ये करवा रहा है, उस अनंत और असीमित शक्तियों के स्वामी, जिसनी ये सुन्दर, अद्भुत, विसमेकारी और महान संसार रचा है, जिसमें सूर्य, चंद्र, तारे, क्रिहनक्षत्र, अपने-अपने स्थान पर स्थेर और गतिमान है, जिसके कण-कण में एक विवस्था है, ऐसे शब्दों और ज्यान से परे इश्वर के लिए क्या संभव है, कहिए राजन, क्या मंदिरों से मूर्टिया हटवाई जाएं? मूर्टिया तो उस इश्वर की प्रतीक है, उनका मूर्थ रूप है, वह सर्वग्य, सर्वशक्ति मान, सर्वव्यापी इश्वर, सर्वत्र है, किसी ने उसको पत्थर में पाया, किसी ने पेड़ों में, किसी ने शब्दों के माध्यम से तो किसी ने प्रार्थना करके वही परमात्मा अनेक नाम, रूप और गुणों में व्यक्त होता है और कोई उन्हें अरूप और निर्गुणा तो